दुर्गा, क्या ऐसी ज़रूरत पड़ गई कि घर वालों को बिना बताए तुम्हें कोटा में स्टडी करने के लिए, नीट के क्लियर करने के लिए पहुंचना पड़ा?
यहाँ का एनवायरनमेंट बहुत अच्छा है, स्टूडेंट के लिए तो सबसे बेस्ट है। बहुत शिकायत है, चंबल का पानी खा रहा है, उसकी जैसे बाल झड़ रहे, टूट गए, आधी उम्र में गंजी हो जाऊंगी।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विष्णु राठौर और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel VRStoryVlog, जो कि Kota coaching से रिलेटेड कई तरह के कंटेंट्स आपके सामने लेकर आता है। हमारे साथ एक स्टूडेंट है, इनका नाम है दुर्गा, जो कि राजस्थान के भीलवाड़ा से बिलोंग करती है और कोटा में पहुंची है नीट की प्रिपरेशन के लिए। लेकिन सबसे खास बात जो इस इंटरव्यू को अलग से हटके बनाने वाली है वो ये है कि दुर्गा जो है हमारे साथ, ये घर वालों से बिना बताए कोटा में अपने सपने को साकार करने के लिए, डॉक्टर बनने के लिए, नीट क्लियर करने के लिए पहुंची है और घर वालों ने बिल्कुल भी स्टार्टिंग में सपोर्ट नहीं किया। कुल मिलाकर इतना है कि घर से भाग करके डॉक्टर बनने के लिए कोटा में पहुंची। तो कई तरह के प्रश्न हम इनके सामने रखेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि किस प्रकार से कोटा में रहकर अपने सपने के लिए यहाँ पर कंप्लीट करने के लिए हैं। तो दुर्गा, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे।
Thank you sir.
तो दुर्गा, क्या ऐसी ज़रूरत पड़ गई कि घर वालों को बिना बताए तुम्हें कोटा में स्टडी करने के लिए, नीट के क्लियर करने के लिए पहुंचना पड़ा?
घर वालों को बता देती पर उन्होंने नीट करने से मना कर दिया था, वो बीएससी नर्सिंग करवाना चाहते थे, इसलिए माइंड में यही था, इसलिए आना पड़ा यहाँ।
तो मतलब घर वालों ने बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं किया आपको कि आप डॉक्टर बने?
सपोर्ट किया था ना, उनका ही ड्रीम है डॉक्टर बनना था, उन्होंने ही बोला था, पर लास्ट मोमेंट में जाके कुछ प्रॉब्लम्स क्रिएट होने की वजह से उन्होंने मना कर दिया था कि अब नीट नहीं करना, डॉक्टर नहीं बनना, तुम एज अ बीएससी नर्सिंग कर लो, कुछ भी कर लो, हम उसमें सपोर्ट कर देंगे, पर वो नहीं करना है।
तो अभी आपको कोटा में कितने दिन हो चुके हैं?
मैं कोटा में 9 नवंबर को आ चुकी थी, 9 से 9 मेरे को एक महीना पूरा हो गया है कोटा में। एक महीने में काफ़ी कुछ देखने को मिला, कोचिंग, स्टूडेंट, एरिया, कोटा बहुत डिफरेंट है कल्चर, एज अ स्टूडेंट बहुत फैकल्टी है यहाँ पे।
तो अब आपके घर वाले आपकी इस स्टडी से मतलब सेटिस्फाई हो चुके हैं, एग्री हो चुके हैं, या फिर अब भी नाराज़गी है कुछ?
वो तो उसी दिन मान गए थे जिस दिन घर से आई थी, उन्होंने बोला चल ठीक है आ गई है, कोई नहीं, हम सपोर्ट करेंगे, उनका फुल सपोर्ट है, अब कोई कुछ नहीं है बस।
तो कोटा में किस इंस्टीट्यूट में आप अपनी स्टडी को कर रहे हैं?
मैं एल एन इंस्टीट्यूट में हूँ, मेरा रिलायबल सेंटर है, M one L one B two है मेरा, और हिंदी मीडियम से हूँ मैं।
तो कोटा में ही आपने नीट की प्रिपरेशन के लिए एक तो कोटा को ही क्यों चुना और फिर कोटा में एलन को क्यों चुना?
ऑल इंडिया में बेस्ट कोटा, कोटा है स्टडी में, कोटा ऐसा है तो बेस्ट है ही। वैसे एलन पूरे इंडिया में अपनी ब्रांच बना चुका है, स्टूडेंट फैकल्टी टॉप 10 टॉप 100 यहीं से निकल के आते हैं। बाई चांस एक दो तुक्का वो हो जाए वो बात अलग है, पर एलन बहुत अच्छी फैकल्टी है, इसलिए मैंने इसी को चुना।
तो कोटा के माहौल के बारे में आप क्या कहना चाहते हैं कि
यहाँ का एनवायरनमेंट बहुत अच्छा है, स्टूडेंट के लिए तो सबसे बेस्ट है। कोचिंग से आना, हॉस्टल, खाना, मैथ, सब कुछ आपको सुविधा मिल जाएगी, बस then आपको स्टडी पे फोकस करना है अपना।
तो कोटा में स्टडी के लिए तो सबसे बेस्ट है, बाकी का पता नहीं, बाकी स्टडी बहुत अच्छी है।
तो मतलब आपका डेली रूटीन किस प्रकार से रहता है, कब आप सोते हैं, कब उठते हैं, कब कोचिंग जाते हैं, आने के बाद में किस किस प्रकार की एक्टिविटीज़ करते हैं?
मैं सुबह साढ़े पाँच बजे उठती हूँ, then नहा के फ्रेश होके साढ़े छः बजे तक रिलायबल पहुँच जाती हूँ। वहाँ पे मेरी क्लास स्टार्ट होती है सिक्स फोर्टी फाइव से और मैं छः पैंतीस तक पहुँच जाती हूँ। फिर प्रेयर वेयर होती है एंड then उसके बाद क्लास लगती है। फिर एक बीस पे क्लास ख़त्म होती है, घर आती हूँ। मेरा बीस मिनट का रास्ता है, मैं पैदल ही आती हूँ डेली, तो वहाँ से पैदल आती हूँ तो एक चालीस हो जाते हैं। घर पे खाना वाना खाती हूँ, मम्मी पापा से बात करती हूँ, तब तक तीन बज जाते हैं। फिर दो घंटे का सोना और शाम को छः बजे से लगाकर दस बजे तक पढ़ना होता है।
तो कोटा में आप नीट की प्रिपरेशन के लिए एक पीजी में रहते हैं, तो लगभग कितना कॉस्ट आपको यहाँ पर पे करना पड़ जाता है, जिसमें आपका रूम का चार्जेज और फूड वगैरह इंक्लूड करके टोटल?
मेरा टोटल यहाँ पे आठ पड़ जाता है। आठ में सब कुछ इंक्लूड है। मेरा अच्छा खासा रूम है, फर्नीचर है, मैश वगैरह, क्लोथिंग, वो सब कुछ सब कुछ इंक्लूड है। सफाई वफाई सब कुछ बहुत अच्छा है वैसे तो।
तो कोटा में आपको कोई मतलब स्टडी के लिए कोई डिस्टर्बेंस नहीं लगता जहाँ पर अभी आप रह रहे हैं?
नहीं, बिल्कुल नहीं। एरिया बहुत शांत है। दूसरी जगह से तो न्यू राजीव गांधी बहुत शांत है एरिया, एकदम क्लीन एरिया है। कुछ प्रॉब्लम नहीं है स्टडी के लिए तो आप जितना चाहे उतना फोकस कर सकते हो, जितना चाहे अकेला माहौल बन मिलता है यहाँ पे।
कहते हैं कि स्टडी करते करते कभी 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 हमारे माइंड में नेगेटिविटी भी आ जाती है, तो उसको पॉजिटिविटी में कन्वर्ट करने के लिए किस प्रकार से आप मतलब उसको कोशिश करते हैं?
नेगेटिविटी आती ही नहीं है, और आती भी है तो घर वालों ने बोल रखा है टेंशन ना लेना <laughs> तो भी नेगेटिविटी वो नहीं आती। करना है इसी टाइम में क्लियर करना है। नेगेटिविटी नेगेटिविटी लाएंगे तो फिर वो होएगा ही नहीं। यही सोच रखा है क्लियर हो जाएगा बस।
तो आप तो आपका ये फर्स्ट अटेम्प्ट है?
हाँ, मैं जस्ट ट्वेल्थ पास आउट, ये फर्स्ट अटैम्प्ट है मेरा।
सपोज़ आप डॉक्टर बन जाते हैं नीट क्लियर करने के बाद में, तो किस सोसाइटी के लिए आप वर्क करना चाहेंगे?
सोसाइटी के लिए भी, फैमिली वालों के भी लिए। एज अ मुझे फिजिशियन बनना है, स्पेशलिस्ट बनना है एंड then उसके बाद छोटा मोटा क्लिनिक वगैरह खोलूँगी। वैसे काम तो बहुत करना है बाहर तो, वैसे बहुत करना है, एक दूसरे बहुत अटैचमेंट होना है, बहुत नाम कमाना है वैसे तो, पर अपने टाउन के लिए थोड़ा बहुत करूँगी, ज़्यादा नहीं, थोड़ा बहुत जितना टाइम मिलेगा वहाँ दूंगी, बस वो है।
तो तो भी आप टोटल कितने हार्स सेल्फ स्टडी कर पाते हैं अपने रूम में?
मैं सुबह साढ़े पाँच से तो दो बजे तक तो एलन वाला करती हूँ एंड then पाँच घंटे घर पे करती हूँ। जैसे टाइम मिलता है वो शेड्यूल फिक्स है, पाँच घंटे करना है तो करना है।
कोटा के फूड और पानी को लेकर आपकी कोई शिकायत है, आप इससे सेटिस्फाई हैं?
पानी बहुत ख़राब है यहाँ का, बाल बहुत झड़ते हैं, रूम में भी देख लो <laughs> यहाँ वहाँ गिरे हुए होंगे। खाना अच्छा है, खाना सच में अच्छा आता है, बाकी पानी ख़राब है यहाँ का बिल्कुल ही।
तो आपको कोटा के खाने से कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन पानी चंबल के पानी से कुछ शिकायत है?
बहुत शिकायत है, चंबल का पानी खा रहा है उसकी वजह से बाल झड़ रहे, टूट गए, आधी उम्र में गंजी हो जाऊंगी।
कभी कभी बोरिंग टाइम आने पर आप अपने समय का किस प्रकार से यूज़ करते होंगे?
बोरिंग टाइम वैसे तो कम ही आता है, तो मेरे फ्रेंड्स हैं, हम तीनों साथ बैठ जाते हैं, बातें कर लेते हैं, फ़ोन वगैरह देख लेते हैं, ज़्यादा नहीं बस थोड़ा बहुत। बाकी फ्रेंड्स हैं, अच्छे मिलते जुलते हैं, हम तीनों साथ कोचिंग चले जाते हैं, वापस आ जाते हैं, फिर उन्हीं के साथ ज़्यादातर टाइम स्पेंड होता है।
आपको नीट क्लियर करना है तो आपने कोई आइडियल अपना बनाया हुआ है कि किस प्रकार से किसको फॉलो करते हुए आपको डॉक्टर बनना है एक अच्छा?
वैसे फॉलो किसको करूँ, मैंने खुद ही सोच रखा है। वैसे फॉलो किसी को नहीं करना है, किसी के लिए इंस्पिरेशन बनना है, जो मुझे देख के मुझे फॉलो करे। मैं किसी और को करूँगी, कल मुझे देख के कोई और करेगा, वो अच्छा नहीं है। मैं अपना खुद के ऊपर खुद करना चाहती हूँ। मुझे एज अ वो इतना बड़ा नाम नहीं कमाना, बस खुद का जितना हो जाए, सेल्फ बन जाऊँ, बस वो करना है मुझे।
तो आप अपने आइडियल खुद बनना चाहते हैं, खुद ही मतलब लोगों के लिए मिसाल बनना चाहते हैं।
हाँ, एज अ छोटा मोटा सही, पर हाँ वही बनना चाहती हूँ। मुझे किसी और का फॉलो करना अच्छा नहीं लगता। देन कोई और मुझे करे तो वो ठीक है, बाकी मुझे अपना पसंद है।
तो फ्रेंड्स, ये है हमारे साथ दुर्गा, जो कि राजस्थान के भीलवाड़ा से बिलोंग करती है और कोटा में नीट की प्रिपरेशन के लिए यहाँ पर पहुँचे हैं। अ, मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि घर वालों को लड़ झगड़ के उनसे दूर होके अपने सपने को लेकर कोटा में पहुँची। अब सब कुछ इनका एग्रीमेंट हो चुका है घर वालों के साथ में, सारी नाराज़गियाँ दूर हो चुकी है और मैं उम्मीद करता हूँ इनसे बातचीत करने के बाद में मुझे लग रहा है कि ये पूरे कॉन्फिडेंट है। 2022 का जो नीट का एग्जाम होगा उसको क्लियर करके ये अपने सपने को साकार करेंगे, एक बहुत अच्छे डॉक्टर बन के एक सोसाइटी के लिए बहुत अच्छा मैसेज देने का काम करेंगे। और हम उम्मीद करते हैं कि आप जब अपने 2022 एग्ज़ाम को क्लियर करेंगे तो आप हमसे एक बार फिर मिलेंगे, आपकी मोटिवेशनल कहानी हम आपको लोगों के सामने लेकर आएंगे ताकि एक उदाहरण आप बन सके।
और अगर नीट क्लियर हो गया ना तो आप ज़रूर आइएगा वापस। बट लोगों को भी पता चलना चाहिए कि हमने कैसे स्ट्रगल किया, घर वालों से लड़ी थी, झगड़ी थी, बहुत कुछ रोया धोया, सब कुछ हुआ, पर फिर भी नहीं माने। एंड टाइम पे मान गए तो वो बहुत है मेरे लिए। वो वो उस किसी स्ट्रगल से कम नहीं है घर वालों को मनाना और यहाँ अकेले आना, पढ़ना लिखना, सब कुछ मैनेज हो रहा है काफ़ी अच्छे से।
बिल्कुल राइट।
एक मंथ में तो सब कुछ अच्छा ही चल रहा है। I hope आगे भी ऐसा अच्छा ही चले, नीट क्लियर हो जाए, एज अ टॉपर नहीं, बस सिलेक्शन हो जाए, वो बहुत है।
तो दुर्गा, thanks a lot हमें टाइम देने के लिए।
Thank you sir.